हेलो बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल JRM Education Hub में। तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि आज हम फिर से चैप्टर सेकंड क्लास टेंथ की साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं जो आपके लिए बोर्ड्स के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। ठीक है बेटा, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारा इस टाइम पर बोर्ड टारगेट बैच जो चल रहा है और इस बैच में हम क्या करवाने वाले हैं, इसमें हम वो क्वेश्चन करवा रहे हैं बच्चों को जो उनके बोर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। ठीक है बेटा, तो आज हम जैसे हमने अभी पहले चैप्टर फर्स्ट हम करवा चुके हैं, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशंस करवा चुके हैं। अब जो हम करवाने वाले हैं, आज जो हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाने वाले हैं वो चैप्टर सेकंड क्लास टेंथ के साइंस का चैप्टर सेकंड करवाने वाले हैं। चैप्टर का नाम है एसिड्स बेसिस एंड सॉल्ट्स। तो आप सभी को पता है कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं। तो ये जो क्वेश्चन है मैं प्रीवियस ईयर्स से और क्या कहते हैं बहुत जगह से एक तरीके से कलेक्ट करके लाया हूँ और ये वो क्वेश्चन है इनसे जहाँ से बाहर से आपका एग्जाम नहीं आने वाला। ठीक है बेटा, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके मार्क्स जो हैं, आपका जो नंबर जो है, आपका जो स्कोर जो है वो 90 प्लस होना चाहिए या फिर आपके जो परसेंटेज है वो हाई होनी चाहिए, तो आप अगर इन क्वेश्चन को कर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता इससे बाहर से कुछ आने वाला है। ठीक है बेटा, तो आज हम चैप्टर सेकंड स्टार्ट करने वाले हैं। कुछ समथिंग 15 क्वेश्चन ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है बेटा, तो मैं वो लेकर आया हूँ और इससे बाहर से आपके एग्जाम में नहीं आएगा, इसकी गारंटी मैं देता हूँ आपको। ठीक है बेटा, चलिए, हो सकता है एक आध क्वेश्चन हो जाए, फिर कहीं आप जाके कहने लगे बाद में आके कि सर आपने तो कहा था। नहीं, बहुत से मैंने बच्चे ऐसे देखे हैं, कहीं एक आध क्वेश्चन फंस गया ऐसे तो कह देते हैं बच्चे आउट ऑफ सिलेबस आ गया और <laughs> तरह तरह के से बहाने बनाने लगते हैं। हाँ, होता है ऐसा। कभी मैंने भैया भैया कह रहे हैं कि भैया आपने ऐसा कह दिया था, सर आपने कह दिया था कि नहीं आया कुछ बाहर से, तो ऐसा नहीं है ना, एक आध क्वेश्चन हो सकता है फंस जाए, पर मुझे नहीं लगता कि बाहर से कुछ ऐसा आएगा क्योंकि मैं चैप्टर वाइज करवा रहा हूँ आपको। ठीक है, हाँ, ये हो सकता है लास्ट टाइम पर जब बहुत ज़्यादा जब हम कंप्लीट कर चुके होंगे, मोस्टली क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर कंप्लीट कर चुके होंगे, हमारा जो बोर्ड टारगेट बैच जो है जब लास्ट चल रहा होगा तो उसमें हम ये वो क्वेश्चन लाएंगे आपके लिए, एमसीक्यूज़ वगैरह भी लाएंगे जो आपको डायरेक्टली आपको शायद आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ठीक है बेटा, और यहाँ से बाहर आपको शायद नहीं आएगा कुछ। ठीक है बेटा, तो चलो हम शुरुआत करते हैं आज की हम क्लास यही शुरुआत करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को एक एक करके आपको लिखवाने वाले। ठीक है बेटा, चलिए, तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो कह रहा है वो कह रहा है कि name acid present in the following. तो आपको पहला क्वेश्चन ये लिख लेना है, ढूंढ लेना, ठीक है, कि टोमेटो में, विनेगर में और टेमेरिंड में कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है, ये तीनों आपको याद करके जानी है। ठीक है, किस किस में, टोमेटो में, विनेगर में और टेमेरिंड में, समझ रहे हैं ना। तो इन तीन को आप, इन तीन में से तीन तीनों को आपको क्या कर लेना है, इनमें ये बताना है कि इसमें कौन सा एसिड प्रेजेंट है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछता है। ठीक है, टेमेरिंड में पूछ देता है, टोमेटो में पूछ देता है, विनेगर पूछता है। तो इन तीनों क्वेश्चन जो मोस्टली पूछते रहते हैं, मैं वही क्वेश्चन लेकर आया हूँ। ठीक है बेटा, तो पहला क्वेश्चन जो मैंने लिखवा दिया कि name acid present in the Following tomato vinegar and tamarind. तो इन तीनों में आपको ये बताना है कि कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है, ठीक है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, explain the action of the H C L on the following reaction. तो आपको ये बताना है कि एच सी एल का क्या एक्शन होगा, नीचे जो भी यहाँ पर जो तीन दे रखी है ना, एम जी के साथ रिएक्ट करेगा, या सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करेगा, और क्रस्ट एक्सएल के साथ अगर रिएक्ट करता है कौन, एच सी एल, तो क्या एक्शन होगा वो आपको बताना है। समझ आया बेटा? तो किसका, किसका एक्शन बताना है आपको, action of the H C L, hydrochloric acid एक एसिड है, ठीक है, आपको पता है, आप जानते भी होंगे, ठीक है। तो उसका एक्शन बताना है जब वो Mg के साथ रिएक्ट करेगा, मैग्नीशियम के साथ रिएक्ट करेगा, सोडियम हाइड्रो हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करेगा और क्रस्ट एक्सएल के साथ अगर रिएक्ट करता है तो उसका एक्शन क्या होगा वो आपको बताना है, ठीक है बेटा। तो दो क्वेश्चन हमने कंप्लीट किए हैं, तो दो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। थर्ड क्वेश्चन आप देखेंगे कि जो मोस्टली पूछता है कि राइट रिएक्शन, आपको रिएक्शन लिखनी है कब, कि एचसीएल जब मेटल के साथ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, जब एसिड जो है, एचसीएल क्या है, एक एसिड है, हाँ या ना, ये क्या है, एक एसिड है, और जब एसिड जो है मेटल के साथ रिएक्ट करता है तब क्या रिएक्शन होती है, तो वो आपको रिएक्शन लिखनी है। समझ आ गया? कोई भी एसिड जो है जब मेटल के साथ रिएक्ट करता है तो क्या एसिड, आपको पता होगा वैसे भी, जब एसिड जो है जब मेटल के साथ रिएक्ट करता है, किसके साथ, मेटल के साथ, तो आपको पता है हाइड्रोजन गैस क्या होती है, क्या होती है, लिबरेट होती है, निकलती है, समझ रहे हैं। और वो किस तरीके की आवाज करती है, पप पप, पता है ना आपको। चलो ये आप, आपने पढ़ा भी होगा, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी रिएक्शन है, ठीक है बेटा। तो write a reaction when HCl react with metal, HCl अगर किसी भी मेटल के साथ रिएक्ट करता है तो क्या रिएक्शन होगी वो आपको लिखना है। थर्ड क्वेश्चन हो गया, ठीक है बेटा। फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ आपको बेकिंग सोडा से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है, आप तो पहले तो आप रिएक्शन याद कर लेना, बेकिंग सोडा कैसे बनता है, ठीक है, और एक दो इसके यूज देख लेना आप, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। बहुत बार क्वेश्चन पूछता है कि बेकिंग सोडा से बेकिंग पाउडर वो कह सकते हैं आप, ठीक है, सोडा कहते हैं। तो इनसे रिलेटेड आपको क्या करना है, एक तो रिएक्शन याद कर लेना, दूसरा आपको उसके यूज याद कर लेना है, ठीक है बेटा। तो दो क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो जाएंगे। थर्ड देखेंगे, identify the compound of calcium which is yellowish in colour used for disinfection drinking water, write its write its chemical name and formula. तो आपको वो कंपाउंड बताना है, कैल्शियम का वो कौन सा कंपाउंड है जो कैसा होता है, येलो टाइप का होता है, थोड़ा सा येलोविश होता है, इसमें कलर उसका कैसा होता है बेटा, येलोइश होता है। Used for disinfection drinking water, write its chemical name and formula. तो आपको उसका केमिकल नेम भी बताना है और, और क्या बताना है बेटा, फॉर्मूला बताना है। तो आपको कंपाउंड बता देना है, उसका केमिकल नेम बता देना है, समझ रहे हैं क्या बताना है, तो कंपाउंड पहचानो, उसका केमिकल नेम लिख देना और फॉर्मूला लिख देना, आपको पता है, बहुत बार करवाया ये क्वेश्चन, ठीक है, ऑफलाइन क्लास में जो बच्चे क्लास लेते होंगे, ठीक है बेटा। चलिए अभी हम क्वेश्चन करवाएंगे, आप जो आप जिसको जिसको आंसर ना पता हो मैं उसको कमेंट, कमेंट कर देना, मैं उसको आंसर बता दूंगा, ठीक है बेटा। चलिए, या फिर आप चाहें तो मेरी इंस्टा आईडी पर मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहाँ मुझसे जितने भी सवाल हैं उनके आंसर्स आप मुझसे पूछ सकते हैं। वैसे मैं हमारा जो चैनल है उस पर मैं इनका जो सोल्यूशन वगैरह है या फिर कह सकते हैं कि जो चैप्टर वाइज जो हम क्लास लेने वाले हैं, जो रिवीजन अब करवा रहे हैं, हम शायद अब ऑनलाइन क्लास लेंगे, यूट्यूब पर पढ़ाएंगे आप लोगों को, और शायद उसमें हम कवर कर लेंगे जितने भी हमारे क्वेश्चन हैं और क्या कहते हैं जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, मोस्टली हम रिवाइज में उसे क्या करेंगे, कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है बेटा, चलिए तो हमारा फोर्थ फिफ्थ क्वेश्चन हो चुका है। तो हम कितने question, first second third fourth, चार हमारे first second third fourth and fifth, पांच क्वेश्चन हम आपको इंपॉर्टेंट बता चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हमारा कि why acids do not show behaviour in the absence of water, कि अब क्या कहते हैं एसिड जो है वो एब्सेंस ऑफ वाटर में बिहेवियर, कोई सा भी बिहेवियर शो नहीं करता है। तो ये क्वेश्चन पूछता है, आप लिख लेंगे। ठीक है बेटा, चलिए तो ये छः क्वेश्चन हो गए हैं, मैं इरेज करने वाला हूँ, आप चाहें तो इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर इसे आप मेरे साथ लिखते चले रहेंगे। तो ये छः क्वेश्चन जो ऐसे हैं, ये ऐसे क्वेश्चन है जो मोस्टली पूछ देता है। ठीक है बेटा, और मेहनत देखो करनी पड़ेगी आपको, ये मैं जो करवा रहा हूँ क्वेश्चन, फिर वो ये ना कि अब आप, आप जो बच्चे बिल्कुल नहीं पढ़ा है, जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, अगर वो लोग इन क्वेश्चंस को भी कर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि शायद उनके अच्छे मार्क्स ना आए, बहुत अच्छा मार्क्स गेन करेंगे वो, बहुत अच्छा टारगेट करेंगे अपने मार्क्स का। लेकिन, लेकिन अब भी बच्चे ऐसे हैं कि वो ये सोचते हैं कि एकदम उन्हें पेपर ला के दे दिया जाए, तो हम तो देखो हम एग्ज़ाम बनाने वाले हैं, हम जो पेपर वगैरह हैं वो सेट, हम पेपर सेट तो करते नहीं हैं, लेकिन हमें ये पता होता है कि एग्ज़ाम यहाँ से बाहर नहीं पूछेगा। ठीक है, हमें उसका क्राइटेरिया पता है कि जो एग्ज़ामिनेशन जब होता है, एक एग्ज़ाम जो होगा उसका जो पेपर जो आएगा वो इस क्राइटेरिया में आएगा, ये ये क्वेश्चंस पूछने, इसकी संभावना ज़्यादा है, समझ रहे हैं, तो वो हम करवा सकते हैं आपको एग्ज़ाम। अब एकदम पेपर तो हम आपको दे नहीं सकते हैं, समझ रहे हैं। और हाँ, अगर आप इनको कर सकते हैं तो आपका पेपर कंप्लीट हो ही जाएगा इसी में, समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ कि आपका पेपर, अगर आप ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर कर लेते हैं तो आपका जो है वो ज़्यादातर जो है आपका 95 प्लस आपका क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा इसी में। ठीक है, लेकिन मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी। अब ऐसा तो नहीं है हम आपको इनको आंसर भी क्या कहते हैं रटा दें तो या फिर याद करवा दें, तो वो तो आपको खुद करना पड़ेगा ना बेटा। हम आपको ये बता सकते, हम आपको क्या कह सकते हैं, रास्ता दे सकते हैं। देखो एक शिक्षक जो होता है ना, वो आपको राह दिखाता है कि इस रास्ते पर चलना है, समझ रहे हैं। एक शिक्षक का काम होता है कि अपने शिष्य को, अपने स्टूडेंट को एक ऐसी राह दिखाना जिस पर वो चल सके और आसानी से अपने मंजिल तक पहुंच सके। लेकिन एक शिक्षक खुद तो नहीं चल सकता ना एक बच्चे के साथ, क्योंकि उससे तो इतने सारे बच्चे लेकर चलना है, समझ रहे हैं। वो आपको रास्ता दे सकते हैं। एक शिक्षक अगर अच्छा शिक्षक है तो आपको अच्छी राह दिखाएगा और अच्छी मंजिल तक पहुंचा देगा, आपके टारगेट तक आपको पहुंचा देगा। लेकिन डिपेंड ये भी करता है कि बच्चे कैसे हैं, समझ रहे हैं। अब शिक्षकों का सम्मान करेंगे। बहुत से मैंने देखा है अभी कमेंट पास करते रहते हैं, बहुत से बच्चे ऐसे हैं अपने। अभी मैंने एक वीडियो देखी थी, कोई यूपी में, यूपी से ही थे शायद, कि कोई बच्चे हैं, एक टीचर जो है लेडीज़ टीचर, उस पर कमेंट पास कर रहे हैं और रील्स बना रहे हैं, समझ रहे हैं। तो ये सब चीज़ें अच्छी नहीं लगती हैं। और बड़े बच्चे थे शायद ट्वेल्थ, इलेवन ट्वेल्थ क्लास के, तो ये तो आप लोगों को भी सोचना चाहिए कि आप बड़े हो गए हैं, समझ रहे हैं, और आप ऐसे कमेंट पास करेंगे टीचर पर, तो एक शिक्षक की एक मर्यादा होती है, समझ रहे हैं, एक उनका सम्मान होता है, तो आप उससे समझ रहे हैं, उस सम्मान को आप ऐसे अगर गिराएंगे तो फिर शिक्षकों का मान नहीं रहेगा, तो आपको पढ़ाएगा क्यों, समझ रहे हैं। फिर आपको उसका जो मन है ना वो नहीं करेगा आपको कि हाँ मेरे बच्चे चलो ठीक है, वो अगर आप मन से उनका सम्मान करते हैं, समझ रहे हैं, तो फिर वो आपको अच्छी राह दिखाएगा। लेकिन मैंने अभी बताया ना कि कुछ रील्स वगैरह बना रहे थे, टीचर्स पर कमेंट कर रहे थे, ठीक है, तो वो सब शोभा नहीं देता बेटा, समझ रहे हैं। तो आप लोग बड़े हो गए हैं, अच्छे बच्चे हैं, अब आप इस एज तक आते आते आपकी टीनेज एज है, आपको पता है, तो इस एज तक आते आते बच्चों को ये तो पता चल ही जाता है कि क्या सही है क्या गलत है, समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ। तो आप लोगों को सोचना चाहिए कि शिक्षकों का सम्मान ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि शिक्षक कहते हैं देश की वो एक बहुत बड़ी या फिर कह सकते हैं एक ऐसी हस्ती होती है, ठीक है, जो देश की अर्थव्यवस्था को कहाँ से कहाँ तक, देश की कह सकते हैं देश के ज्ञान जो ज्ञान का जो भंडार है ना उसको बहुत ज़्यादा ऊपर तक ले जा सकते हैं। तो शिक्षकों का सम्मान होगा तभी ऐसा होगा, ठीक है बेटा। चलिए, तो हमारे छः क्वेश्चन जो हम कंप्लीट कर चुके हैं, आप लोगों ने लिख भी लिया होगा, मैं इसे इरेज करने वाला हूँ और हम नेक्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना स्टार्ट करेंगे आप लोग, मैं इसे इरेज कर देता हूँ। देखो डिजिटल बोर्ड तो है नहीं बच्चों, पर कोई नहीं, मेहनत में लगेंगे तो एक दिन वो भी आएगा जब हम भी डिजिटल बोर्ड ले लेंगे। क्यों बेटा? कर्मण्यवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचनम, गीता का श्लोक है ना, गीता का श्लोक कहता है, क्या कहता है, चलिए इस पर आपको बता देता हूँ, थोड़ा इरेज बाद में करेंगे। हमारी गीता जो है ना, होली बुक ऑफ, पता ही है आपको क्या कहती है, होली बुक ऑफ हिंदू क्या कहती है, गीता क्या कहती है। हमारी गीता ये कहती है कि कर्मण्यवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचनम। इसका अर्थ पता है क्या होता है? इसका अर्थ होता है कि आप कर्म करते रहिए, जो आपका कर्म है उसे आप निष्ठा से और मन और लगन से करते रहिए, तो एक दिन वो आएगा समझ रहे हैं? जब आप सफल हो जाएंगे तो वही कहते हैं कर्मण्यवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। आप कर्म करते रहिए, अपनी लगन मन से आप पूरी तरीके से जुटे रहिए उस अपने कर्म में, और फल की चिंता कदा मत, कदापि मत कीजिए, ठीक है। अब फल की चिंता मत कीजिए कि आपको ये मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अगर आप मेहनत कर रहे हैं ना बेटा, तो ये तो पक्का है कि आपको फल तो मिलेगा ही, समझ रहे हैं। अब डिपेंड करता है कि आप किस फील्ड में मेहनत कर रहे हैं। हो सकता है कुछ फल जल्दी मिल जाते हैं, कुछ फल थोड़ा लेट मिलते हैं, लेकिन फल मिलेगा ज़रूर अगर आपकी मेहनत में अगर कमी नहीं है ना। वो कहते हैं ना, अगर, अगर आपने अपने आप से ठान ली कि मुझे करना है तो बेटा वो होगा। हम्म, नथिंग इज इम्पॉसिबल, पता है ना, क्योंकि खुद इम्पॉसिबल वर्ड कहता है कि I am possible, पता है ना आप सभी को, ये चीज़ भी आपको याद हो, पता होना चाहिए। खुद इम्पोर्टेंट इम्पॉसिबल वर्ड जो है ना, इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल वर्ड खुद कहता है I am possible. देखो I am possible, तो कुछ भी असंभव नहीं है इस दुनिया में। अगर आप ठान लें, अगर आप मान लें, अप-, अगर आपने तय कर लिया कि ये आपको पार करना है, ये मंजिल आपको पानी है, दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं रोक सकती बेटा। ये मैं कहता हूँ, दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं रोक सकती है। एक दिन आप मुकाम ज़रूर हासिल कर लेंगे। तो मेरी बातें ज़रूर याद रखिएगा। खैर अपने टॉपिक पर आते हैं, हमें कंप्लीट भी करना है, वरना गुरु का ज्ञान तो बढ़ता ही रहता है, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लिखवाने वाले हैं, और आप लोग इसे रेस कर लें और आप लोग इसे लिखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है बेटा। हमें अपना ये टारगेट तो पूरा करना है, क्यों बेटा। चलिए तो नेक्स्ट सेवेंथ क्वेश्चन लिखेंगे आप। चलिए तो अब लिखेंगे हम सेवेंथ क्वेश्चन देखेंगे अपना। हमारा सेवेंथ क्वेश्चन कह रहा है, सेवेंथ क्वेश्चन कहता है कि plaster of Paris should be stored in a moisture proof container. जो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है ना, आप जानते हैं सभी लोग, ठीक है, पीओपी जो होती है, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस को हम किसमें, एक मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर में स्टोर करते हैं, है ना। क्या करते हैं, एक मॉइस्चर प्रूफ, जहां मॉइस्चर ना लगे बिल्कुल भी, ठीक है। तो मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर में क्या करते हैं, हम इसे स्टोर करके रखते हैं। ऐसा क्यों करते हैं, ठीक है, वो आपको रीजन बताना है, ठीक है बेटा, एक्सप्लेन करना पड़ेगा आपको उस रीजन को, ठीक है बेटा। तो ये हमारा सेवेंथ क्वेश्चन है, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन क्या है, what is neutralisation reaction, give two examples. Neutralisation reaction आपको पता ही है, क्या होती है न्यूट्रलाइजेशन। नॉर्मली न्यूट्रल से ही समझ में आ रहा है, जब एसिड और बेस मिलते हैं तो क्या होता है, न्यूट्रल, न्यूट्रल बन जाता है, हाँ या ना। क्या बनता है, सॉल्ट एंड वाटर बनता है। जब एसिड के साथ बेस रिएक्ट करता है बेटा, तो हमारा क्या बनता है, क्या बनता है, सॉल्ट बनता है और वाटर बनता है। तो वहाँ पर उस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। कोई दो एग्जांपल्स डाल देना आप, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप, give two important uses of washing soda and baking soda. मैंने अभी पहले भी बताया था कि क्या बताना है, ये आपका एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, याद रखना। ये ये जो तीन क्वेश्चन, ये तीन चार जो क्वेश्चन है ना, वो आपके एनसीईआरटी के बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चन है, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है बेटा। तो आपको दो कोई भी इंपॉर्टेंट यूज बताने किस किस के हैं, एक तो वॉशिंग सोडा के और एक बेकिंग सोडा के, दो यूज आप याद कर लेना, पूछ लेता है बहुत बार, एक नंबर में पूछ ले, हो सकता है आपको एमसीक्यूज में पूछ दे, ठीक है, कि इसमें से कौन सा यूज जो है वॉशिंग सोडा का है, बेकिंग सोडा का है, ठीक है। तो चलो, तो आपको वॉशिंग सोडा और बेकिंग सोडा के आपको दो दो कम से कम क्या कर लेने हैं, यूज़ याद कर लें, ठीक है, उसके यूजेस याद कर लेने कि कैसे वहाँ पर कहाँ कहाँ वो प्रयोग किया जाता है, कहाँ कहाँ यूज़ होता है उसका, ठीक है बेटा। चलिए नाइन्थ क्वेश्चन होगा। टेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, टेंथ क्वेश्चन कहता है कि name the substance which on treatment with chloride yields bleaching powder. तो ये आपको याद करना है, क्लोराइड जो क्लोराइड यील्ड्स ब्लीचिंग पाउडर जो है, name the substance which on treatment. अच्छा हाँ, इस ट्रीटमेंट में ये जो है क्या कहते हैं, उस सब्सटेंस का नाम बताओ जो इस ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है, तो उस सब्सटेंस को आप लिख सकते हैं, ठीक है बेटा। चलिए, तो 10 क्वेश्चन आपके यहाँ कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, ठीक है बेटा। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, इलेवेंथ क्वेश्चन देखेंगे आप, name the sodium compound which is used for softening hard water. उस सोडियम कंपाउंड का नेम बताइए जो किसके लिए यूज किया जाता है, किसके लिए, कि हार्ड वाटर को सॉफ्ट बनाने के लिए यूज किया जाता है, समझ रहे हो, सॉफ्टनिंग ऑफ हार्ड वाटर, ठीक है। तो आपको सोडियम कंपाउंड का नाम बताना है। तो ये तो आपके नॉर्मली एक तरीके से एमसीक्यूज टाइप के हो गए, हाँ हाँ या ना, तो ये शॉर्ट क्वेश्चन टाइप का हो गया आपका, ठीक है। ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, ट्वेल्थ क्वेश्चन कह रहा है what will happen if a solution of sodium hydrogen carbonate is heated. क्या होगा अगर हम किसके सॉल्यूशन को, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के सॉल्यूशन को क्या करते हैं, हीट करते हैं, तो क्या होगा। तो कौन सी, give the equation of the reaction involve, और उस, उस जो रिएक्शन होगी उसकी इक्वेशन आपको क्या बतानी है, उसमें देनी है। तो ये हमारे ट्वेल्व क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। अब समथिंग दो, वन या टू क्वेश्चन बचे हैं, लास्ट में आपकी कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शन बची हुई हैं और एक आध क्वेश्चन और बचा हुआ है, ठीक है बेटा। तो आप लोग इसे क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप क्या कीजिए, या फिर आप लिख लीजिए, ठीक है बेटा। हम इरेज करने वाले हैं, जल्दी कीजिए, जिसके, जिसने स्क्रीनशॉट ले लिया हो वो लिख ले लीजिए जल्दी, जिन्होंने नहीं लिया वो जल्दी ले लीजिए, ठीक है बेटा। इरेज कर दें, चलिए। तो हमारा ये हमारे ट्वेल्व क्वेश्चन समथिंग क्या हो चुके हैं बेटा, कंप्लीट हो चुके हैं। क्या हो चुके हैं बेटा, कंप्लीट हो चुके हैं। ऐसे हमारे, ऐसे हम धीरे धीरे करके अपने जितने भी हैं सारे चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे और आसानी से, हमें ज़्यादा प्रॉब्लम भी नहीं आने वाली।
ठीक है बेटा, चलिए आसानी से हम इसे धीरे धीरे कर, अब डेली डेली भी पढ़ेंगे ना, थोड़ा थोड़ा भी, समझ रहे हैं। अगर आप चैप्टर बाय चैप्टर ये दस बारह क्वेश्चन, दस बारह क्वेश्चन डेली डेली आप टेन ट्वेल्व क्वेश्चन कर लेते हैं, अगर कंप्लीट कर लेते हैं ना, तो ये बहुत ज़्यादा, कहते हैं ना बूंद बूंद से क्या होता है बेटा, बूंद बूंद से सागर भरता है, ठीक है, ईंट ईंट से महल बनता है जब, वैसे ही बूंद बूंद से सागर। तो ऐसे ही एक एक क्वेश्चन से दस दस क्वेश्चन से अगर आप डेली भी करते हैं, इन क्वेश्चन को क्वेश्चन कंप्लीट करते हैं, तो एक दिन आपके पास क्या होगा, सवालों का पिटारा होगा, समझ रहे हैं आप। एक एक क्वेश्चन अगर आठ आठ दस दस क्वेश्चन भी अगर डेली करते हैं ना आप, तो आपके पास एक दिन बहुत सारा स्टोर हो जाएगा और आपको ये लगेगा कि हाँ आज हमने कुछ कर लिया, समझ रहे हैं, क्योंकि बूंद बूंद से सागर भरती है, ठीक है, बूंद बूंद से क्या भरता है बेटा, सागर भरता है, ठीक है। तो अगर आप धीरे धीरे अगर कंटिन्यू, ये बात है ना कि वो वो वाली कहानी हो गई ना कि कछुए की तरह, और कछुए और खरगोश की कहानी सुनी होगी ना आपने, कि कछुए की तरह भले ही यस चलिए खरगोश की तरह देर दौड़ भले ही आप तेज ना दौड़ पा रहे हो, ठीक है, लेकिन आपको कछुए की तरह लगातार चलना है, ठीक है। ऐसा नहीं आज आपने दस क्वेश्चन कर लिए, फिर दो चार दिन बाद ये ख्याल आया कि हाँ साइंस के भी सर ने क्वेश्चन क्वेश्चन कराए थे वो करने, तो ऐसे काम नहीं चलेगा। लगातार चलिए, बड़े थोड़े थोड़े चलिए लेकिन लगातार चलिए, तो वो आपके लिए ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहेगा, ठीक है बेटा। चलिए तो बच्चों हम थर्टीन क्वेश्चन जो देखने वाले हैं उसमें मैं कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शंस लेकर आया हूँ, ठीक है। इस चैप्टर की जितनी भी इंपॉर्टेंट रिएक्शंस है वो उसमें इसमें लिख के ले आया हूँ, ठीक है बेटा। और ये इंपॉर्टेंट रिएक्शंस हैं, इससे बाहर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है बेटा। तो पहली रिएक्शन आप देखेंगे, पहली रिएक्शन क्या कह रही है कि twice N A H C O three जब हीट करेंगे, जब N A H C O three को हम क्या करेंगे बेटा, हीट करेंगे, तो क्या बनेगा, सोडियम कार्बोनेट बनेगा, प्लस में वाटर प्लस कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगी, ठीक है। तो ये पहली रिएक्शन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। सेकंड रिएक्शन देखेंगे कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो है, ठीक है, अगर उसको हम किसके साथ, हाइड्रोजन के साथ क्या कर सकते हैं, क्या करते हैं, रिएक्ट करते हैं, तो क्या बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी प्लस वाटर बनेगा और प्लस सोडियम सॉल्ट बनेगा, वो भी किसका, एसिड का, ठीक है बेटा। थर्ड रिएक्शन देखेंगे आप, थर्ड क्या क्या कह रहा है, सोडियम कार्बोनेट जो है, ठीक है बेटा, क्या है, सोडियम कार्बोनेट जो है वो अगर किसके साथ, अगर वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं उसे, तो क्या बन जाता है, N O two C O three into ten H two, ठीक है बेटा। तो ये आपको तीन रिएक्शन इस तरीके से याद हो जाएंगे। अब जो मैंने कहा ना, अगर रिएक्शन याद नहीं होती, अब ऐसा तो नहीं कि हम रिएक्शन चेंज तो कर नहीं सकते, जो होती होगी रिएक्शन वो तो आपको याद करनी पड़ेगी। ऐसा तो नहीं है कि हम इसमें <laughs> कुछ बाहर से कुछ पपीता या पानी वानी डाल लें, खाने पीने की चीज़ें डाल लें, ऐसा तो हो नहीं सकता, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ठीक है, हमें क्या करना है, बाहर से कुछ नहीं डाल सकते, जो बेटा होती होगी रिएक्शन बस वही करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये रिएक्शन तो आपको याद ही करने पड़ेंगे, ठीक है। मैंने कहा था ना अगर आप याद नहीं होती आपको रिएक्शन, आप तो क्या कीजिए चार्ट पेपर बना लीजिए, ठीक है, चार्ट पेपर पर रिएक्शंस लिख लीजिए, वो आपको जल्दी से याद हो जाएंगे, ठीक है बेटा। और एक ऐसी जगह लगा लीजिए उन चार्ट पेपर्स को जहाँ पर क्या हो, आपकी नज़र ज़्यादा पड़ती हो, आप सोते वक्त उठें जहाँ, वहाँ सामने लगा लीजिए, फ्रंट पे लगा लीजिए, या फिर मोबाइल की स्क्रीन पर वॉलपेपर पर लगा लीजिए कुछ रिएक्शंस, दो चार दिन बाद वो आपको याद हो जाती हैं, ठीक है बेटा। चलिए तो तीन रिएक्शन हो गई। फोर्थ रिएक्शन क्या है, जेड एन प्लस, अगर जेड एन को अगर ये वाला मैंने अभी करवाया भी था कि अभी पीछे भी कर चुके हैं कि अगर हम एच सी एल को किसके साथ, मेटल के साथ रिएक्ट करते हैं तो क्या बनता है, क्या बनता है बेटा, तो ये जैसे कि इसमें जेड एन को एच सी एल के साथ रिएक्ट किया तो Z N C L two plus H two gas बन गया ना, एच टू गैस क्या होती है, बाहर निकलती है और कैसी आवाज़ आती है, पप टाइप की आवाज़ आती है, ठीक है बेटा। चलो फिफ्थ क्वेश्चन, फिफ्थ रिएक्शन देखेंगे। जेड एन को, ये भी एक क्या है, एक H two S O four भी क्या है, एक सल्फ्रिक एसिड है कि नहीं है, ये भी एक एसिड है। तो जब जेड एन को H two S O four के साथ रिएक्ट करा रहे हैं हम तो क्या बनेगा, Z N S O four plus, देखो यहाँ भी क्या हो रही है, हाइड्रोजन गैस लाइब्रेट हो रही है, समझ रहे हो, आया ना। चलो तो पांच क्वेश्चन, ये पांच रिएक्शन हो गई हैं। लास्ट रिएक्शन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, बहुत बार पूछता है बेटा, डायरेक्टली आपको पूरी इक्वेशन लिखनी पड़ेगी, समझ रहे हो। तो क्या है, सोडियम कार्बोनेट जो है वो उसके इसके साथ एच सी एल के साथ रिएक्ट करेंगे तो क्या बनेगा, क्या बनेगा, एन ए सी एल बनेगा। एन ए सी एल आप जानते हैं क्या होता क्या होता है, सॉल्ट होता है, प्लस वाटर बनेगा, प्लस कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ से आप हमें क्या, क्या मिल जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड। बाद में आप क्या करेंगे, कैल्शियम सी ओ एच को होल ट्वाइस को अगर आप का-, किसके साथ, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ क्या कराते हैं, रिएक्ट कराते हैं, तो क्या बनता है आपको व्हाइट प्रेसिपिटेट मिल जाता है। किसका, C A C O three, calcium carbonate मिल जाता है आपको। क्या मिल जाता है बेटा, व्हाइट प्रेसिपिटेट प्लस वाटर तो आपको मिलेगा। तो यहाँ से आपको कैल्शियम कार्बोनेट मिल, मिल जाता है। अब, अब दोबारा क्या करेंगे, कैल्शियम कार्बोनेट को आप वाटर के साथ तो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करवाते हैं, अगर दोबारा से फिर से आप रिएक्ट करवाते हैं तो आपको क्या मिल जाता है, C A H C O three का होल ट्वाइस, और ये आपको क्या ऐसा रहेगा जो सोल्यूबल रहेगा वाटर में। तो ये आपको ये पूरी ये एक ही रिएक्शन है बेटा, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो आपको पूरी रिएक्शन लिखनी पड़ेगी, ये क्वेश्चन में आपसे डायरेक्टली पूछता है, ठीक है बेटा। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ठीक है बेटा। तो हमारे कितने क्वेश्चन हो चुके हैं, थर्टीन क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ है, वो मैं आपको करवा देता हूँ, इसे मैं इरेज कर रहा हूँ, जिसका नहीं लिखा है वो लिख लेंगे, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जल्दी लिख लीजिए बेटा, ठीक है, ले लिया स्क्रीनशॉट। चलिए हमारा लास्ट क्वेश्चन जो है बस वो कंप्लीट करने वाले हैं हम। इसके बाद हमारा आज जो, आज का जो इतना एसिड बेसिस एंड सॉल्ट के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और रिएक्शन वगैरह थे वो हमारे कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है बेटा। और आपको डरने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, जब हम हैं तो क्या गम है, ठीक है बेटा, हम हैं तो क्या गम है। जब आपके साथ मनीष भैया हैं, मनीष सर आपके साथ हैं, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत, टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बस आप जो कहते जाएं वो हम आपको मार्गदर्शन करते जा रहे हैं, आप उस मार्ग पर चलते रहिए, आपका उद्धार हो जाएगा, आपके अच्छे मार्क्स, आपका रिजल्ट अच्छा आएगा। और जिस दिन रिजल्ट आए उस दिन मुझे कमेंट में ज़रूर डालना, और चाहे तो आप लोग मुझे इंस्टा पर डायरेक्टली क्या कह सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, ठीक है बेटा। और वहाँ आप मुझे रिजल्ट वाले दिन ज़रूर बताइएगा कि भैया मेरा रिजल्ट इतना अच्छा आया है, ठीक है बेटा। चलिए लास्ट क्वेश्चन लिखेंगे आप सभी लोग। लास्ट क्वेश्चन है, फोर्टीन क्वेश्चन है, ठीक है बेटा। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, कौन सा अब आप लोग बताएंगे मुझे। Which gas is usually liberated when an acid reacts with a metal. कौन सी गैस निकलती है, कौन सी गैस लाइब्रेट होती है जब एक एसिड जो है मेटल के साथ रिएक्ट करता है, पता है आपको कौन सी गैस? तो कमेंट में करेंगे आप सभी लोग, मुझे कमेंट, कमेंट करके बताएंगे कि कौन सी gas. Illustrate with an example, आपको एक एग्जांपल भी देना है। How will you test for the presence of this gas, और आप कैसे टेस्ट करेंगे, कैसे पता करेंगे कि ये गैस की प-, ये वो गैस क्या कहते हैं रिएक्शन में ये वाली गैस प्रेजेंट है कि नहीं है। इसकी प्रेजेंसी को आप क्या कह सकते हैं, इसकी प्रेजेंस को आप किस तरीके से क्या करते हैं, टेस्ट करेंगे, ठीक है बेटा। तो आपको पता है, मैंने बताया भी था कैसी आवाज़ आती है, पप टाइप की आवाज़ आती है, ठीक है बेटा। और कौन सी गैस, आप लोग बताएंगे कौन सी गैस, तो हमारे बच्चे समझदार हैं, बताएंगे कौन सी गैस बेटा, हाइड्रोजन गैस लाइब्रेट होती है जब एसिड जो है मेटल के साथ रिएक्ट करता है, ठीक है बेटा। तो आज के लिए इतना ही। आज जो हमारे 14 क्वेश्चन थे, 14 15 क्वेश्चन जो भी थे वो आज हम करके लाए थे। एसिड, बेसिस और सॉल्ट के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो चुके हैं। और आप लोग एक बार क्या करेंगे, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लाइक एंड कमेंट तो आप कर ही देंगे, आप इतना तो मुझे पता ही है। खैर ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, क्योंकि थोड़ा चैनल भी ग्रो होना चाहिए, थोड़ी हमारी इनकम वगैरह भी आनी चाहिए, समझ रहे हो बेटा। चलिए, और जाते जाते एक बात याद रखिएगा बेटा कि मेहनत, मेहनत आपको करनी है, हम तो मेहनत कर ही रहे हैं, समझ रहे हैं, हम मेहनत कर रहे हैं, हम तो आपको रात में पढ़ा रहे हैं, समझ रहे हैं। अब टाइम कितना हो रहा है, 10-11 बज रहे होंगे, ठीक है। हम आपको रात में जब जाग के पढ़ा रहे हैं तो आपका ये फ़र्ज़ बनता है कि आप उन रातों को क्या करें, क्या करें, उन रातों का आप रिज़ल्ट दें अच्छा, समझ रहे हैं। अपने टीचर की, अपने माँ बाप की, सबसे बड़ी बात तो आपके माँ बाप हैं जो आपको पढ़ा रहे हैं, बहुत ज़्यादा कमा करके किसी भी तरीके से। कुछ लोग ऐसे होते हैं फाइनेंशियली अच्छे हैं, वो तो ठीक है, उनके लिए तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं पैसे की, लेकिन जो मिडिल क्लास या फिर कह सकते हैं बहुत लोअर क्लास के जो स्टूडेंट होते हैं, उनके माँ बाप ने कैसे करके कुछ मजदूरी करके, कुछ क्या कहते हैं, बहुत मेहनत करके दूसरों को पढ़ाते हैं, अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं, समझ रहे हो, दूसरों क्या मेहनत करके अपने बच्चों को पढ़ाते हैं। तो उनसे बस इतनी सी गुजारिश है कि अपने माँ बाप का जो पैसा है वो बर्बाद मत, बर्बाद बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। मेहनत करनी है और मेहनत रंग लाएगी। अगर आप कहते हैं ना कि परेशानियों का जिसे पता होता है ना, जो असल में ज़िंदगी जी के आता है, जो मिडिल क्लास से या फिर लोअर क्लास की ज़िंदगी जी के आता है आता है ना, उसे पता होता है कि हाँ मजबूरी क्या होती है। समझ रहे हैं? तो डरना नहीं है, मेहनत रंग लाएगी, आप बस मेहनत करते जाइए। सब बच्चों के लिए बस यही है क्या कि डरना नहीं है। बोर्ड क्या, अरे बोर्ड क्या है, ज़िंदगी इतनी बड़ी है, बोर्ड का एग्ज़ाम तो इतना छोटा सा मान के चलिए, एकदम बहुत छोटी बात है, बस आप करिए तो सही, है ना। क्योंकि बिना मेहनत के कुछ नहीं होता बेटा, ठीक है। तो अपने अंदर ठान लीजिए कि हम करके दिखाएंगे और हमारे बच्चे अच्छे हैं, करके ही दिखाएंगे। I know कि सब अच्छा होगा, समझ रहे हैं। वो वो सब कर सकते हैं हमारे बच्चे जो कोई नहीं कर सकता, ठीक है बेटा। मंजिल पानी है ना, हाँ हाँ, तो मेहनत करनी है, ठीक है। अपने गुरुओं का, अपने माँ बाप का नाम रोशन करना है, ठीक है। अगर आप टेंथ में अच्छा रिजल्ट लेकर आ गए, बड़े खुश होते हैं माँ बाप। आपका नाइन्थ तक रिजल्ट कैसा है उससे आपको उनको फ़र्क नहीं पड़ता उतना, ठीक है। खुश होते हैं, मुझे पता है सब खुश होते हैं कि मेरा बच्चा फर्स्ट आए या जो भी है, लेकिन टेंथ क्लास में जो आपकी रैंक बनती है ना बेटा, वो आपका फ्यूचर डिसाइड करती है, ठीक है। तो मैंने जो क्वेश्चन कराए हैं वो करके आने हैं, डरना बिल्कुल नहीं है। जो मैं क्वेश्चन डेली डेली करवा रहा हूँ बस वो करते जाना है, ठीक है। कछुए की तरह लगातार धीरे धीरे भले ही चलिए, लेकिन लगातार चलना है, रुकना नहीं है बिल्कुल भी। ऐसा नहीं कि एक दिन में आप सोचेंगे कि नहीं लास्ट डे बैठेंगे सारे क्वेश्चन करने, जितने भी सन्ने पंद्रह कितने चैप्टर हैं, पंद्रह के समथिंग चैप्टर हैं जो भी है, चौदह पंद्रह क्वेश्चन चैप्टर जो भी है, मल्टीप्लाई कर लिया पंद्रह पंद्रह हज़ार दो सौ पच्चीस हो जाएंगे, दो ढाई सौ क्वेश्चन ही तो हैं, कर लेंगे, दो दिन में बैठे कर लेंगे, एक दिन के पचास करें, नहीं होता बेटा, कभी नहीं होता ऐसा। जब तक आप डेली करने नहीं बैठेंगे ना, नहीं होगा। उस टाइम आपको बर्डन लगने लगेगा, आपके दिमाग, आपका दिमाग कहेगा नहीं अब नहीं पढ़ना, फिर आपको नींद आएगी। अभी से मैंने ऐसे बच्चे भी देखे हैं जो <laughs> कहेंगे कि अभी तो दो महीने बाकी हैं, अभी सोच रहे होंगे ढाई महीने बाकी हैं, अभी तो एग्जाम में बहुत टाइम है, अभी तो पढ़ लेंगे। होता है ऐसे बच्चे, हम भी उसी एज से आए हैं, आपकी एज से, ठीक है, कि आज नहीं, आज नहीं, आज नहीं पढ़ने का मैंने, आज तो खेल लेते हैं, अभी तो ढाई महीना पड़ा हुआ है, पंद्रह बीस दिन खेल लेते हैं, फिर दो, फिर दो महीने जब एग्जैक्ट, एग्जैक्ट बचेंगे ना तब स्टार्ट करेंगे। दो महीने आ गए, अरे अभी तो दो महीने पड़े हैं, एक महीने बाद पहले से पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो भी कर लेंगे। पता तब चलता है जब अगले दिन पेपर है, वन वीक पहले पेपर है, फिर बच्चे जब वन वीक हो आना था, अरे तेरी पेपर आ गई, फिर कुछ नहीं होता उनका। फिर क्या होता है उनका, <laughs> उनका सिर्फ इतना होता है, क्या करते हैं फिर वो, फिर तो वो, वो देखते हैं जब पास हो जाए बस, फिर वो कहते हैं भगवान जी से पाँच रुपये का लड्डू चढ़ा के, दस रुपये का नारियल चढ़ा के, प्रसाद चढ़ा के वहाँ जा, अरे पढ़ लो। भगवान भी कहता है मैं रहता भी उसी के साथ हूँ जो मेहनत करता है, ठीक है। मैं फल भी उसे ही अच्छा देता हूँ जो कर्म अच्छे करता है। समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? तो मेहनत आपको करनी है बेटा, और बिना मेहनत के आपको फल कैसे मिल जाएगा? इतने इतने बड़े बड़े महापुरुष हुए हैं, सबको मेहनत करनी पड़ी है। ऐसी नाम थोड़ी ना रोशन हो गया है। इतने अच्छे अच्छे हमारे देश के महापुरुष रहे हैं, A P J Abdul Kalam ji, doctor B R Ambedkar ji, बड़े पढ़ते थे, बड़े पढ़ने वाले लोग थे। ऐसे लोगों से, ऐसे लोगों को अपना प्रेरक बनाइए, समझ रहे हैं? बी आर अंबेडकर जी अठारह अठारह बीस बीस घंटे पढ़ते थे, तब जाके कहीं ये मुकाम हासिल, कहते हैं बत्तीस डिग्रियाँ उन्होंने हासिल की थी, समझ रहे हो? बत्तीस, थर्टी टू डिग्रीज। यहाँ तो एक लेने में लोगों की हालत ख़राब हो जाती है। बत्तीस डिग्रियाँ बहुत बड़ी बात है, बहुत नहीं बहुत ज़्यादा बड़ी बात है। लोग सोच भी नहीं पाते, एक डिग्री में थक जाते हैं लोग, ट्वेल्थ पास टेंथ पास नहीं कर पाते हैं, बत्तीस डिग्री। और उस टाइम पर कोलंबिया यूनिवर्सिटी से, समझ रहे हो, वो एक लोअर क्लास से आते थे, घर में कमाने खाने को पैसे नहीं थे उस टाइम पे, कोलंबिया यूनिवर्सिटी, समझ रहे हो, वहाँ से लॉ की डिग्री करके आए हैं। तो ऐसे महापुरुषों को अपना कहते हैं कि मार्गदर्शक बनाइए, समझ रहे हैं। देखो मोटिवेशन से कुछ नहीं होता बेटा, अपने अंदर सेल्फ मोटिवेशन लाइए तभी कुछ होगा। समझ आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ? तो आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए bye bye, take care. Channel को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक एंड कमेंट ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है बेटा। हम बहुत जल्दी मैथ्स की भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाने वाले हैं चैप्टर वाइज। तो तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।